One, two, three, come on!
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आई होप आप और आपका परिवार सेफ हो गए। कोविड 19 चल रहा है, इसलिए घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। आज हम बात करने जाने वाले हैं मई महीने में होने वाले बजट सेगमेंट smartphone के बारे में, जो मई महीने में लॉन्च होने वाले हैं। अगर आपको पता ना हो तो मैं बता दूं कि मैंने दो दिन पहले भी एक वीडियो शेयर किया था जो मई महीने में लॉन्च होने वाले मोबाइल के बारे में था। लेकिन जो आज हम बात करने जाने वाले हैं वो मई महीने में बजट सेगमेंट वाले smartphone है, जो टेन थाउजेंड या अंडर टेन थाउजेंड के बीच के फ़ोन हो गए। तो हमारी लिस्ट में सबसे पहले फ़ोन आता है वो है रियलमी का नार्जो। रियलमी नार्जो सीरीज़। अगर हम रियलमी नार्जो सीरीज़ के बारे में बात की जाए तो रियलमी नार्जो सीरीज़ के जो फ़ोन है वो हीलियो जी सेवेंटी और जी एटी प्रोसेसर के साथ आने वाले हैं। अगर हम उसके चार्जिंग के बारे में बात की जाए तो 18 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग उसमें सपोर्ट करेगा। अगर उसकी बैटरी के बारे में बात की जाए तो 5000 हज़ार की उसकी बैटरी होगी। अगर हम कैमरे के बारे में बात की जाए तो 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा होगा। अगर पूरा हम फ़ोन देखें, फ़ोन का ओवरव्यू देखें तो फ़ोन काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा और काफ़ी अच्छा होगा। हम अगर बात करें कि नार्जो टेन ए है वो तकरीबन आठ से दस हज़ार के बीच में होगा और नार्जो रियलमी टेन है वो तकरीबन दस से बारह हज़ार के बीच में होगा। नार्जो नाम क्यों रखा गया मुझे मालूम नहीं, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग नाम है। अगर हमारे हाथ में फ़ोन आएगा तो हम उसका उसका अनबॉक्सिंग आपके सामने करेंगे। दोस्तों, हमारे लिस्ट में जो नेक्स्ट फ़ोन है वो Redmi Note 9 है। वैसे ग्लोबली लॉन्च हो चुका है, लेकिन इंडिया में मिड मई में आने के पूरे चांसेस है। Redmi Note 9 Helio series का G85 की प्रोसेसर के साथ आने वाला है। G85 first time Helio launch कर रहा है। वैसे हीलियो सीरीज़ के काफ़ी सारे फ़ोन इस मई के महीने में लॉन्च होने वाले। इससे पहले भी हमने देखा कि रियलमी नार्जो के दोनों फ़ोन हीलियो सीरीज़ के साथ आने वाले हैं। अगर हम उसके प्रोसेसर के बारे में बात करें तो प्रोसेसर के साथ करें तो G eighty five Helio series के साथ ये फ़ोन आने वाला है। अगर हम इसकी बैटरी के बारे में बात करें तो 5020 महा एम एच की उसकी बैटरी होगी। अगर हम उसके चार्जिंग के बारे में बात करें तो 18 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग होगा। और हम उसके कैमरे के बारे में बात करें तो 48 एमपी का क्वाड कैमरा होगा। अगर उसके डिस्प्ले के बारे में बात करें तो 6.53 एच की फुल एच डी डिस्प्ले होगी और पंच होल के साथ होगी। काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग फ़ोन आने वाले हैं। दोस्तों, Redmi Note 9 के साथ Redmi 9 भी फ़ोन आने वाला है। Redmi 9 भी काफ़ी इंटरेस्टिंग smartphone होने वाला है। अगर इसके हम ओवरव्यू के बारे में बात करें तो Redmi 9 है, उसका जो डिस्प्ले है वो 6.22 HD plus display के साथ आने वाला है।
उसका जो प्रोसेसर है हीलियो का जी सेवेंटी या जी एटी के साथ आएगा। उसका बैटरी के है तो पाँच हज़ार एम एच की उसकी बैटरी होगी। 18 वोट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करेगा। अगर उसके कैमरे के बारे में बात की जाए तो ट्रिपल या क्वाड क्वाड कैमरे के साथ वो आ सकता है। अगर हम बात करें रेडमी 9 और रेडमी नोट 9 के बारे में तो वो रियलमी नार्जो सीरीज़ के 10A और 10A को दोनों को कंप्लीट करेगा। दोनों के बीच काफ़ी टक्कर होने वाली है। हमारे इसमें जो नेक्स्ट फ़ोन है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। वो रियलमी और रेडमी को कंप्लीट करेगा और उसी के साथ वो काफ़ी सारे smartphone इस मई के महीने में लॉन्च करेगा। मिनिमम दो या तीन smartphone तो वो लॉन्च करेगा, वो है इन्फिनिक्स। हमारे इसमें जो नेक्स्ट फ़ोन है वो इन्फिनिक्स का हॉट नाइन है। अगर हम उसकी और यू के बारे में बात की जाए तो इन्फिनिक्स हॉट नाइन उसके डिस्प्ले के बारे में बात की जाए तो 6.6 एच डी प्लस उसका डिस्प्ले होगा, पंच होल स्क्रीन के साथ आएगा। अगर उसकी प्रोसेसर के बारे में बात की जाए तो हीलियो का ए ट्वेंटी फाइव होगा। मालूम नहीं क्यों उसने हीलियो ए ट्वेंटी फाइव यूज़ किया है। अगर उसकी बैटरी के बारे में बात की जाए तो पाँच हज़ार एम एच की उसकी बैटरी होगी। कैमरे के बारे में बात की जाए तो 16 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा होगा और वो भी मिड मे में लॉन्च हो जाएगा। दोस्तों, इन्फिनिक्स हॉट 9 के साथ इन्फिनिक्स से दो और smartphone लॉन्च होने वाले हैं, वो है इन्फिनिक्स नोट 7 और 7 लाइट। अगर हम इन्फिनिक्स नोट 7 के बारे में बात करें तो वो हीलियो जी सेवेंटी प्रोसेसर के साथ आने वाला है। अगर उसके डिस्प्ले के बारे में बात की जाए तो 6.95 एच डी प्लस उसका डिस्प्ले होगा, पंच होल स्क्रीन के साथ आएगा। बैटरी के बारे में बात की जाए तो 5000 हज़ार एम एच की बैटरी होगी। कैमरे के बारे में बात की जाए तो 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा होगा। और उसी के साथ बात करें नोट 7 लाइट के बारे में तो नोट 7 लाइट है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग फ़ोन होने वाला है। अगर उसके प्रोसेसर के बारे में बात करें तो सेम प्रोसेसर के साथ आने वाला है, हीलियो जी सेवेंटी के प्रोसेसर के साथ वो आएगा। अगर उसके डिस्प्ले के बारे में बात करें तो 6.6 एच डी प्लस डिस्प्ले होगा, वो भी पंच होल के साथ आएगा। उसकी बैटरी होगी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी होगी, 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा होगा। ये दोनों फ़ोन काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इन्फिनिक्स नोट और इन्फिनिक्स नोट सेवन लाइट, हमें उसका इंतज़ार रहेगा। दोस्तों, इन सब smartphone के साथ इस मई के महीने में काफ़ी सारे और smartphone लॉन्च होने वाले हैं, जैसे कि मोटोरोला की तरफ से मोटो ई सीरीज लॉन्च हो सकता है, नोकिया की तरफ से लॉन्च हो सकता है, वीवो की तरफ से लॉन्च हो सकता है। वैसे काफ़ी सारे smartphone है जो बजट smartphone है वो इस मई के एंड तक काफ़ी सारे smartphone लॉन्च हो जाएंगे। अगर आपका बजट दस हज़ार है या दस से बारह हज़ार है या दस हज़ार के अंदर है तो प्लीज़ आप मई के एंड तक वेट करें, आपको काफ़ी अच्छी डील मिलेगी, काफ़ी अच्छे सारे smartphone मिलेंगे, काफ़ी अच्छे सारे फीचर के साथ मिलेंगे। दोस्तों और एक बात, कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो स्टे होम स्टे सेफ, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। आज का वीडियो दोस्तों इतना ही।
One, two, three, come on!